नमस्कार, GK GS Manthan channel में आपका स्वागत है। मैं पप्पू सर। आज जनरल स्टडीज यानी सामान्य अध्ययन से संबंधित 80 महत्वपूर्ण प्रश्न जो पिछले कई परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं प्रस्तुत किया जा रहा है। प्रश्न संख्या एक है, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ से हमें भारत और इटली के बीच होने वाले व्यापार की जानकारी मिलती है? A natural history, B geography, C Indica, D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ए नेचुरल हिस्ट्री, जिन जो प्लिनी की पुस्तक है, इस पुस्तक से भारत और इटली के बीच होने वाले व्यापार की जानकारी मिलती है। प्रश्न संख्या दो है, निम्नलिखित में से कौन महमूद गजनवी के दरबार से संबंधित था? A Utbi, B Firdausi, C Alberuni, D ये सभी। तो इसका सही उत्तर है डी ये सभी जो है यानी उतबी, फिरदौसी और अलबरूनी महमूद गजनवी के दरबार से संबंधित थे। प्रश्न संख्या तीन है, तीन जून सत्रह सौ छप्पन ईस्वी को ब्लैक होल की घटना निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में घटित हुई थी? A Mir Jafar, B Sirajuddaula, C Alivardi Khan, D Mir Qasim. तो इसका सही उत्तर है बी बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के शासनकाल में 20 जून सत्रह सौ छप्पन ईस्वी को ब्लैक होल की घटना हुई थी। इस घटना से आधुनिक इतिहासकार इनकार करते हैं। प्रश्न संख्या चार है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में महात्मा गांधी ने दांडी मार्च कब किया था? A thirty first December nineteen twenty nine, B छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनतीस, सी छः अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस, डी बारह मार्च उन्नीस सौ तीस। इसका सही उत्तर है सी डी बारह मार्च उन्नीस सौ तीस ईस्वी को महात्मा गांधी अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से दांडी यात्रा प्रारंभ किए थे और छः पाँच अप्रैल 1930 को दांडी पहुंच करके यात्रा खत्म हुआ और 6 अप्रैल 1930 को दांडी में समुद्र के पानी से नमक बना करके इन्होंने नमक कानून तोड़ा। पाँच नंबर प्रश्न है, महावीर स्वामी का प्रथम शिष्य कौन था? A Charvaka, B Jamali, C Asdhulbhadra, D Bhadrabahu. तो इसका सही उत्तर है बी महात्मा वर्धमान महावीर के प्रथम शिष्य जमाली थे और जो और जमाली ही बाद में वर्धमान महावीर के दामाद बने। प्रश्न संख्या छः है, निम्नलिखित में कौन से राष्ट्रीय नेता poverty and un British rule in India के लेखक हैं? A G B Joshi, B Gopal Krishna Gokhale, C Dadabhai Naoroji, D G Subramaniam Iyer. तो इसका सही उत्तर है सी दादा भाई नौरोजी की पुस्तक है poverty and un British rule in India और इसी पुस्तक में नौरोजी ने धन निष्कासन का सिद्धांत दिया है।
प्रश्न संख्या सेवन है, वर्ष 1904 में किसने क्रांतिकारियों की गोपनीय समिति के रूप में <clears throat> अभिनव भारत का आयोजन किया था? A B D Savarkar, B Prafulla Chand Chaki, C Sachindranath Sanyal, D Rash Behari Ghosh. तो इसका सही उत्तर है ए बी डी सावरकर ने अभिनव भारत नामक क्रांतिकारी संगठन स्थापित किया था और बी डी सावरकर के साथ इनके बड़े भाई जी डी सावरकर भी इस संगठन के संस्थापक थे। प्रश्न संख्या आठ है, रास बिहारी बोस द्वारा संगठित भारतीय स्वतंत्रता लीग किस संगठन का एक अग्रदूत था? ए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, बी भारतीय राष्ट्रीय फौज, सी भारतीय communist party, D Muslim League. तो इसका सही उत्तर है बी भारतीय राष्ट्रीय फौज यानी भारतीय राष्ट्रीय सेना, जिसको आईएनए कहते हैं, इंडियन नेशनल आर्मी, इसी का संगठन था भारतीय स्वतंत्रता लीग यानी इंडिया इंडिपेंडेंस लीग। प्रश्न संख्या नौ है, अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा प्रारंभ किए गए आंदोलन का क्या नाम था? A Lal Kurti, B quit India, C Khilafat, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ए लाल कुर्ती आंदोलन जो है खान अब्दुल गफ्फार खान ने सीमांत प्रदेश में प्रारंभ किया था, उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रदेश में। प्रश्न संख्या दस है, मद्रास हिंदू सामाजिक सुधार एसोसिएशन का आरंभ किसकी मदद के लिए हुआ था? ए देवदासियों, बी जनजातियों, सी गरीब बच्चों, डी विकलांगों। तो इसका सही उत्तर है ए जो है देवदासियों के मदद के लिए मद्रास हिंदू सामाजिक सुधार एसोसिएशन का आरंभ किया गया था। प्रश्न संख्या ग्यारह है, न्यूट्रॉन तारे पल्सर के सिकुड़ने से बना असीमित घनत्व का द्रव्यमान युक्त पिंड जो किसी प्रकार के विकिरण को बाहर नहीं देता जाने देता, क्या कहलाता है? Black hole, B supernova, C nebula, D fossil star. तो इसका सही उत्तर है ए ब्लैक होल। न्यूट्रॉन तारे के सिकुड़ने से असीमित द्रव्यमान वाला और असीमित जो है वो ग्रेविटेशन वाला जो क्षेत्र बन जाता है उसी को ब्लैक होल कहते हैं। प्रश्न संख्या ट्वेल्व है, बैगुला धारा किस महासागर की शीतल धारा है? ये दक्षिणी अटलांटिक, बी प्रशांत, सी हिंद महासागर, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ए दक्षिणी अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा बेगुला की धारा है। तेरह नंबर है, मशरूम चट्टान निम्न में से किससे संबंधित है? ए मरुस्थलीय स्थलाकृति, बी हिमानी स्थलाकृति, सी समुद्री तरंग स्थलाकृति, डी भूमिगत जल निर्मित स्थलाकृति। इसका सही उत्तर है ए मरुस्थलीय स्थलाकृति मशरूम चट्टान से संबंधित है।
चौदह नंबर है, गिर नेशनल पार्क किस राज्य में है? A Maharashtra, B Madhya Pradesh, C Uttarakhand, D Gujarat. तो इसका सही उत्तर है डी गुजरात में गिर नेशनल पार्क है जो एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है। पंद्रह है, निम्न में से कौन सा पर्वतीय दर्रा उत्तराखंड में स्थित नहीं है? A Lipulekh, B Shipki La, C Niti, D Mulingla. तो इसका सही उत्तर है बी शिपकी ला दर्रा जो है वो उत्तराखंड में नहीं है। लिपुलेख, नीति और मुलिंगला दर्रा उत्तराखंड में है। सोलह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे मानव विकास सूचकांक में शामिल किया जाता है? ए वास्तविक प्रति व्यक्ति आय, बी जीवन प्रत्याशा, सी व्यस्त साक्षरता, डी उपर्युक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है डी उपर्युक्त सभी को जो है मानव विकास सूचकांक को निर्धारित करने में शामिल किया जाता है। प्रश्न संख्या सत्रह है, भारत में मौद्रिक नीति का निर्धारण कौन करता है? वित्त मंत्रालय, बी नीति आयोग, सी आरबीआई, डी सेबी। तो इसका सही उत्तर है सी आरबीआई ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भारत में मौद्रिक एवं साख नीति की घोषणा करता है, मॉनेटरी एंड क्रेडिट पॉलिसी की। अठारह नंबर है, निम्नलिखित में से प्रत्यक्ष कर यानी डायरेक्ट टैक्स कौन है? ए आबकारी कर, बी विक्रय कर, सी आय कर, डी उत्पाद कर। तो इसका सही उत्तर है सी इनमें आयकर जो है वो प्रत्यक्ष कर का उदाहरण है, बाकी आबकारी, विक्रय और उत्पाद कर ये अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है। उन्नीस नंबर है, निम्न में कौन सी आयकर की गणना के लिए कुल आय में से कटौती नहीं है? ए शिक्षा ऋण पर ब्याज, बी स्वास्थ्य बीमा प्रीमियम का भुगतान, सी आवास ऋण पर ब्याज भुगतान, डी व्यक्तिगत ऋण पर ब्याज। इसका सही उत्तर है डी व्यक्तिगत ऋण पर ब्याज जो है वह आय के कटौती में शामिल नहीं है, बाकी शिक्षा, स्वास्थ्य और आवास ऋण पर ब्याज भुगतान ये आयकर अधिनियम में कटौती में शामिल है। बीस नंबर प्रश्न है, निम्न में कौन सा बैंकों के राष्ट्रीयकरण का लक्ष्य नहीं है? ए शाखाओं का असीम विस्तार, बी बैंकिंग कारोबार का संकेंद्रण, सी ग्रामीण और प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में प्रवेश, डी जमा राशियों की मात्रा में विस्तार। इसका सही उत्तर है बी बैंकिंग कारोबार का संकेंद्रण, यह नेशनलाइजेशन का लक्ष्य नहीं था, बैंकों के राष्ट्रीयकरण का लक्ष्य नहीं था। प्रश्न संख्या 21 है, भारत में पंचायती राज की अनुशंसा के लिए बनी समिति के अध्यक्ष कौन थे? A K M Munshi, B B N Rao, C Balwant Rai Mehta, D B R Ambedkar. इसका सही उत्तर है सी बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में पंचायती राज समिति स्थापित हुई थी। बाईस नंबर है, भारतीय संविधान में संशोधन का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? ए थ्री अनुच्छेद थ्री थ्री एट, बी अनुच्छेद थ्री सिक्स एट, सी अनुच्छेद थ्री एट वन, डी अनुच्छेद थ्री सेवन जीरो। इसका सही उत्तर है बी अनुच्छेद 368 में संविधान संशोधन की पूरी प्रक्रिया का वर्णन किया गया है। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संविधान के भाग 20 में शामिल है। 23 है, मुख्य चुनाव आयुक्त को पद से हटाया जा सकता है। ये मंत्रिमंडल के प्रस्ताव द्वारा, बी संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के दो तिहाई बहुमत द्वारा, सी राष्ट्रपति द्वारा, डी सुप्रीम कोर्ट द्वारा। इसका सही उत्तर है बी संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के दो तिहाई बहुमत द्वारा। इसको महाभियोग का प्रक्रिया कहते हैं। इसी के द्वारा चीफ इलेक्शन कमिश्नर को पद से हटाया जा सकता है। 24 है, संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब पारित किया गया? ये 26 जनवरी 50, बी 26 नवंबर 50, सी 14 अगस्त सैंतालीस, डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। हाँ ठीक, 24 का हो गया डी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को संविधान सभा ने भारत के संविधान को पारित कर दिया, स्वीकार कर लिया। 25 नंबर प्रश्न है, भारत की संसद द्वारा हिंदू विवाह अधिनियम कब लागू किया गया? ए वर्ष 1950, बी 1955, सी उन्नीस सौ सत्तावन, डी 1961। तो इसका सही उत्तर है बी 1955 ईस्वी में भारत की संसद ने हिंदू विवाह अधिनियम पारित किया। प्रश्न संख्या 26 है, यंग बंगाल आंदोलन के पीछे प्रेरणा कौन थे? A Madhusudan Dutt, B Henry Vivian Derozio, C Krishna Mohan Banerjee, D Ramlal Ghosh. इसका सही उत्तर है बी यंग बंगाल आंदोलन के जनक माने जाते हैं हेनरी विवियन डेरोजियो, जो एक एंग्लो इंडियन व्यक्ति थे। 27 है, स्वराज्य भारत के राजनीतिक प्रयासों का लक्ष्य था। यह दादा भाई नौरोजी द्वारा डैश में घोषित किया गया था। ए कलकत्ता सत्र अठारह सौ छियासी, बी कलकत्ता सत्र उन्नीस सौ छः, सी लाहौर सत्र अठारह सौ पचासी, डी बम्बई सत्र अठारह सौ नवासी। इसका सही उत्तर है बी कलकत्ता कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन 1906 ईस्वी में जो है, जिसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे, इसी में कांग्रेस ने स्वराज्य का प्रस्ताव पारित किया था। 28 है, प्राचीन भारतीय लेखों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी दो नदियों के बीच की भूमि ब्रह्मवर्त कहलाती है? ए सरस्वती और द्विषदती, बी सरस्वती और सरयू, सी शतुद्री और विपाशा, डी गंगा और यमुना। तो इसका सही उत्तर है ए सरस्वती और द्विषदती नदियों के बीच की भूमि को जो है वो ब्रह्मवर्त ब्रह्मवर्त कहलाती है। प्रश्न संख्या 29 है, हड़प्पा सभ्यता की पहली खगोलीय पर्यवेक्षणशाला निम्नलिखित में किस प्राचीन भारतीय स्थल पर पाई गई है? A Chanhudaro, B Ropar, C Daimabad, D Dholavira. तो इसका सही उत्तर है डी धौलावीरा में जो है हड़प्पा सभ्यता की पहली खगोलीय वेधशाला की खोज हुई है।
प्रश्न संख्या थर्टी है, जहांगीर की आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी को पूरा करने का श्रेय किसे दिया जाता है? A Mahabat Khan, B Motamid Khan, C Shahjahan, D Noor Jahan. तो इसका सही उत्तर है बी तुजुक ए जहांगीरी को पूरा करने का श्रेय मोतमिद खां को दिया जाता है। थर्टी वन नंबर है, तमसो माँ ज्योतिर्गमय या हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो, या निम्नलिखित में से <clears throat> किस उपनिषद में आता है? ए छांदोग्य, बी मांडुक्य, सी मुंडक, डी बृहदारण्यक। तो इसका सही उत्तर है डी बृहदारण्यक उपनिषद में ये शब्द है तमसो माँ ज्योतिर्गमय। थर्टी टू नंबर है, सी आर दास की मृत्यु के बाद स्वराज्य दल का दलों में विभाजन हो गया और प्रतिक्रियावादी दल ने डैश के द्वारा के लिए कार्य किया। ये ब्रिटिश सरकार के साथ सहयोग करके हिंदू हितों की रक्षा, भी असंतुष्टों के रूप में कार्य करके विधायी कार्यों में बाधा डालना, सी गांधी के रचनात्मक कार्यों के पक्ष में कांग्रेस के अपरिवर्तनवादियों से सहयोग, डी कांग्रेस के भीतर पार्टी की अलग पहचान बनाए रखना। इसका सही उत्तर है ए ब्रिटिश सरकार के साथ सहयोग करके हिंदू हितों की रक्षा। थर्टी थ्री नंबर है, महान मुगल साम्राज्य के संस्थापक बाबर ने अपना वंश वंश डैश से जोड़ा था। ए पिता के वंश से तैमूर और माता के वंश से चंगेज खान, बी पिता के वंश से चंगेज खान और माता के वंश से तैमूर, सी पिता और माता के वंश से चगताई तुर्क, डी पिता और माता के वंश से मंगोलियाई। इसका सही उत्तर है ए पिता के वंश से ये तैमूर और माता के वंश से ये चंगेज खान के वंशज थे। थर्टी फोर नंबर है, निम्नलिखित में से किस सत्र में वर्ष 1916 में पृथक निर्वाचन क्षेत्र की स्वीकृति में कांग्रेस द्वारा मुस्लिम लीग को रियायत दी गई? A Calcutta, B Lucknow, C Allahabad, D Lahore. तो इसका सही उत्तर है बी लखनऊ अधिवेशन 1916 ईस्वी में कांग्रेस ने मुसलमानों को दिए गए पृथक निर्वाचन के अधिकार को स्वीकार कर लिया। प्रश्न संख्या थर्टी फाइव है, उर्दू कवि जो द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन दोनों के प्रतिनिधि थे। A Aruna Asaf Ali, B Mohammad Iqbal, C Khan Abdul Ghaffar Khan, D Faiz Ahmad Faiz. तो इसका सही उत्तर है बी मोहम्मद इकबाल, जो उर्दू शायर थे और कवि भी थे, ये द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। थर्टी सिक्स है, अल्फा अल्फा है एक कस्बा, बी एक जनजाति, सी एक प्रकार की घास, डी एक खनिज। तो इसका सही उत्तर है सी एक प्रकार की घास है अल्फा अल्फा। थर्टी सेवन है, महासागरों और सागरों में पाई जाने वाली औसत लवणता है। A thirty three, B thirty five, C thirty seven, D forty. तो इसका सही उत्तर है बी जो है 35 परसेंट महासागरों की औसत लवणता है। 38 नंबर है, पूर्वी और पश्चिमी घाट डैश पर मिलते हैं। ए कार्डेमम पहाड़ी, बी अन्नामलाई पहाड़ी, सी नीलगिरी पहाड़ी, डी पालनी पहाड़ी। तो इसका सही उत्तर है सी, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का मिलन स्थल नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं। थर्टी नाइन नंबर प्रश्न है, भारत में उच्चतम ज्वार क्षेत्र डैश के पास देखा जाता है। ए गुजरात तट, बी सुंदरबन क्षेत्र, सी विशाखापत्तनम, डी तमिलनाडु तट। तो इसका सही उत्तर है ए गुजरात तट जो है इस पर उच्चतम ज्वार आता है। और प्रश्न संख्या 40 है, भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना 1872 में किसके कार्यकाल में हुई? L Sir John Lawrence, B Lord Elgin, C Lord Mayo, D Lord Lytton. तो इसका सही उत्तर है सी लॉर्ड मेयन मेयो के शासनकाल में अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में पहली जनगणना हुई थी। प्रश्न संख्या 41 है, निम्नलिखित में से नेताओं का कौन सा समूह गुटनिरपेक्ष आंदोलन के लिए जिम्मेदार है? ए नेहरू, रूजवेल्ट और स्टालिन, बी इंदिरा गांधी, गोर्बाचोव और कैनेडी, सी नेहरू, नासिर और टीटो, डी महात्मा गांधी, लिंकन और माओ। तो इसका सही उत्तर है सी नेहरू, नासिर और टीटो। भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के राष्ट्रपति कर्नल नासिर और युगोस्लाविया के राष्ट्रपति मार्शल टीटो ने 1961 ईस्वी में गुटनिरपेक्ष आंदोलन को जन्म दिया। प्रश्न संख्या 42 है, पीआईएल से जुड़े व्यक्ति हैं, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन। ए न्यायमूर्ति भगवती, बी न्यायमूर्ति वेंकटचलैया, सी न्यायमूर्ति आर एन मिश्र, डी न्यायमूर्ति संतीश हे, सतीश संतोष हेगड़े। तो इसका सही उत्तर है ए न्यायमूर्ति P N Bhagwati. Supreme court के ये चीफ जस्टिस थे, चीफ जस्टिस न्यायमूर्ति भगवती। इन्होंने ही भारत में पीआईएल यानी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जिसको लोकहित याचिका या जनहित याचिका कहते हैं, को शुरू किए। प्रश्न संख्या 43 है, मिलान करना है। सूची एक में है अनुच्छेद 356, बी में है अनुच्छेद 352, सी में है अनुच्छेद अनुच्छेद 360, डी है अनुच्छेद 315। इसको मिलाना है तो अनुच्छेद 356 हो गया, सी राष्ट्र जो है सी हो गया राज्य आपातकाल यानी राज्य में राष्ट्रपति शासन चार, बी हो गया तीन सौ बावन, तीन राष्ट्रीय आपातकाल, सी हो गया अनुच्छेद 360 वित्तीय आपातकाल और डी हो गया अनुच्छेद 315 संघ लोक सेवा आयोग। तो इसका सही उत्तर हो गया 43 का ए चार तीन दो एक।
प्रश्न संख्या 44 है, वर्ष उन्नीस सौ बिरानवे में पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन किस शहर में हुआ? A Copenhagen, B Rio de Janeiro, C Washington, D Stockholm. तो इसका सही उत्तर है Rio de Janeiro, Brazil. Brazil के शहर रियो द जेनेरियो में प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। प्रश्न संख्या 45 है, निम्नलिखित में कौन एक सही सुमेलित नहीं है? ए राजाजी राष्ट्रीय उद्यान हाथी, बी पेरियार राष्ट्रीय उद्यान हंगुल, सी मानस राष्ट्रीय उद्यान हाथी, डी दुधवा राष्ट्रीय उद्यान बाघ। इसका सही उत्तर है बी पेरियार राष्ट्रीय उद्यान हंगुल, ये गलत है, बाकी ए सी और डी का मिलान सही है। प्रश्न संख्या 46 है, जब ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर बढ़ते हैं तब जैव विविधता ए बढ़ती है, बी घटती है, सी स्थिर रहती है, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है जब ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर बढ़ेंगे तो जैव विविधता में वृद्धि होते जाती है। ध्रुव यानी 90 डिग्री से जैसे जैसे इक्वेटर विषुवत रेखा की ओर बढ़ेंगे 0 डिग्री अक्षांश की ओर, तो जैव विविधता बढ़ेगा, और भूमध्य रेखा से जैसे जैसे ध्रुव की ओर बढ़ेंगे तो जैव विविधता घटते जाएगा। सर्वाधिक जैव विविधता विषुवत रेखा पर होती है। प्रश्न संख्या 47 है, कार्बन डेटिंग संदर्भित करता है। ए चट्टानों की शक्ति मापन, बी श्वेत पट पर लिखने के लिए कार्बन का प्रयोग, सी प्राचीन स्थलों में मौजूद हड्डियों या सामग्रियों का आयु मापन, डी उपर्युक्त सभी। इसका सही उत्तर है सी, जो है जीवाश्म का पता लगाने के लिए कार्बन डेटिंग का इस्तेमाल किया जाता है फॉसिल्स के उम्र का उम्र ज्ञात करने के लिए। प्रश्न संख्या 48 है, भारतीय संसद द्वारा जैव विविधता अधिनियम पारित किया गया था। ए 11 दिसंबर 2002, बी 16 अक्टूबर 1990, सी 10 दिसंबर 1980, डी 11 मई 1972। तो इसका सही उत्तर है 11 दिसंबर 2002 ईस्वी को भारत की संसद ने जैव विविधता अधिनियम यानी बायोडाइवर्सिटी एक्ट पारित किया। प्रश्न संख्या 49 है, राजीव गांधी के मृत्यु दिवस को डैश के रूप में मनाया जाता है। ए शहीद दिवस, बी राष्ट्रीय अखंडता दिवस, सी धर्मनिरपेक्षता दिवस, डी आतंकवाद विरोधी दिवस। तो इसका सही उत्तर है डी राजीव गांधी पूर्व प्रधानमंत्री के मृत्यु दिवस 21 मई को आतंकवाद विरोधी दिवस मनाया जाता है। प्रश्न संख्या 50 है, मनसबदारी प्रथा किसने शुरू की? A Babur, B Jahangir, C Akbar, D Sher Shah Suri. तो इसका सही उत्तर है सी मुगल सम्राट अकबर ने मुगल प्रशासन में मनसबदारी प्रथा को प्रारंभ किया। मनसब का अर्थ पद अथवा ओहदा होता है।
और ये मध्य एशिया से इन्होंने मनसबदारी व्यवस्था को लाया। प्रश्न संख्या 51 है, मुद्रा स्फीति का आवश्यक गुणधर्म है। ए काला बाजारी की अनुपस्थिति, बी काला बाजारी की उपस्थिति, सी मुद्रा का मूल्य गिरना और वस्तु का मूल्य बढ़ना, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है सी मुद्रा का मूल्य में गिरावट होता है और वस्तु और सेवाओं के कीमत में वृद्धि हो जाती है, इसी को मुद्रा स्फीति यानी मनी इन्फ्लेशन कहा जाता है। 52 नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय राजमार्ग एक और राष्ट्रीय राजमार्ग दो किन शहरों को जोड़ते हैं? ए अमृतसर से कोलकाता, बी चेन्नई से कोलकाता, सी वाराणसी से अहमदाबाद, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ए अमृतसर से कोलकाता। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक जो है वो अमृतसर से दिल्ली है और राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो दिल्ली से कोलकाता के बीच है, तो एक और दोनों मिलकर के अमृतसर को कोलकाता से जोड़ता है। प्रश्न संख्या 53 है, एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील निम्न में से कौन सी है? ए बालकस झील, बी बैकाल झील, सी कैस्पियन सागर, डी अरब सागर। तो इसका सही उत्तर है सी कैस्पियन सागर न केवल एशिया महादेश की बल्कि संपूर्ण विश्व की सबसे बड़ी झील है। प्रश्न संख्या 54 है, अड़तीसवीं समानांतर रेखा निम्न में से किन देशों को विभाजित करती है? ए भारत पाकिस्तान, बी संयुक्त राज्य अमेरिका कनाडा, सी उत्तर कोरिया दक्षिण कोरिया, डी जर्मनी एवं फ्रांस। तो इसका सही उत्तर है सी उत्तर कोरिया एवं दक्षिण कोरिया को अलग करने वाली सीमा रेखा अड़तीसवीं समानांतर रेखा है या अड़तीसवीं अक्षांश रेखा है। प्रश्न संख्या 55 है, बरकरी किस भगवान के भक्त थे? ए भगवान राम, बी भगवान शिव, सी पंढरपुर के भगवान विठोबा, डी शिरडी के साईं। तो इसका सही उत्तर है सी पंढरपुर के भगवान विठोबा के भक्त थे बरकरी संप्रदाय के अनुयायी। प्रश्न संख्या 56 है, एच बी जे यानी कि Hazira Bijapur Jagdishpur gas pipeline द्वारा कहां से कहां तक प्राकृतिक गैसों की ढुलाई की जाती है? A Hathras Bathinda Jhansi, B Hoshangabad Bilaspur Jabalpur, C Hazira Bijapur Jagdishpur, D Hisar Barmer Jaisalmer. तो इसका सही उत्तर है C Hazira Bijapur Jagdishpur. H B J का फुल फॉर्म यही है, Hazira Bijapur Jagdishpur gas pipeline. प्रश्न संख्या 57 है, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियां पूर्वी और पश्चिमी घाट का मिलन स्थल कही जाती है? ए नीलगिरी पहाड़ी, बी सेवराय पहाड़ी, सी कार्डेमम पहाड़ी, डी अन्नामलाई की पहाड़ी। तो इसका सही उत्तर है ए नीलगिरी की जो पहाड़ियां हैं वो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट पर्वत का मिलन स्थल है।
प्रश्न संख्या 58 है, मध्य प्रदेश के हस्तकला केंद्रों का नाम है। A Koel, B Mayur, C Kingfisher, D Mriganayani. इसका सही उत्तर है डी, मध्य प्रदेश में जो हस्तकला केंद्र है उसका नाम है मृगनयनी। 59 नंबर प्रश्न है, निम्न में से उत्तरी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन कौन सा है? ए 21 मार्च, बी 21 जून, सी 21 मई, डी 21 सितंबर। तो इसका सही उत्तर है बी 21 जून को भारत सहित उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है, जबकि इसी तारीख को दक्षिणी गोलार्ध में ऑस्ट्रेलिया में सबसे छोटा दिन होता है। और ऑस्ट्रेलिया में सबसे लंबा दिन 22 दिसंबर को, तो भारत में सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर को होता है। प्रश्न संख्या 60 है, केन्स अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? ए फिल्म, बी पत्रकारिता, सी साहित्य, डी अर्थशास्त्र। तो इसका सही उत्तर है ए फिल्म के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए केन्स अवार्ड जो है वो प्रदान किया जाता है। 61 नंबर है, प्रतिरोध ई वाले किसी प्रतिरोधक तार के सिरों का विभवांतर नियत रखने पर तार में उत्पन्न ऊष्मा अनुक्रमानुपाती होगी। ए ई, बी ए बटे रूट ई, सी ए बटे ई, डी ई स्क्वायर। तो इसका सही उत्तर है सी ए बटे ई। प्रश्न संख्या 62 है, निम्न में से कौन सा व्युत्क्रमी परिवर्तन नहीं है? ए भाप का संघनन, बी जल से भाप, सी कैरोसिन का जलना, डी लोहे का पिघलना। जिसका सही उत्तर है सी कैरोसिन का जलना जो है वो व्युत्क्रमी परिवर्तन नहीं है, क्योंकि ये रासायनिक परिवर्तन है। बाकी भाप का संघनन, जल से भाप और लोहे का पिघलना ये व्युत्क्रमी परिवर्तन है। 63 है, एक कंघी के द्वारा कागज के कुछ छोटे टुकड़ों को आकर्षित करने का क्या कारण है? एक गुरुत्वीय बल, बी घर्षण जनित बल, सी चुंबकीय बल, डी स्थिर विद्युत विद्युतकीय बल। तो इसका सही उत्तर है डी स्थिर विद्युतकीय बल के कारण ही कंघी को जब बाल में हम लोग लगड़ रगड़ते हैं और छोटे छोटे कागज़ के टुकड़ों के समीप लाते हैं तो कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े कंघी की ओर आकर्षित हो जाते हैं। प्रश्न संख्या 64 है, बल को मापा जा सकता है। ए स्प्रिंग तुला के प्रयोग द्वारा, बी बैरोमीटर द्वारा, सी कैलोरीमीटर द्वारा, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ए स्प्रिंग तुला के प्रयोग के द्वारा बल का मापन किया जाता है। प्रश्न संख्या 65 है, जब कोई कॉपर की प्लेट लंबे समय तक नम वायु में खुली रखी रहती है तो इस पर एक हल्की हरी परत जम जाती है, यह हरा पदार्थ होता है। ए कॉपर कार्बोनेट और कॉपर सल्फेट का मिश्रण, B copper sulphate, C copper hydroxide और कॉपर सल्फेट का मिश्रण, डी कॉपर कार्बोनेट और कॉपर हाइड्रोक्साइड का मिश्रण। तो इसका सही उत्तर है डी कॉपर का कॉपर कार्बोनेट और कॉपर हाइड्रोक्साइड का मिश्रण।
प्रश्न संख्या 66 है, सिलिकॉन तथा डैश क्वार्ट्ज के अवयव है। A oxygen, B sulphur, C nitrogen, D hydrogen. तो इसका सही उत्तर है ए सिलिकॉन तथा ऑक्सीजन क्वार्ट्ज के अवयव हैं। प्रश्न संख्या 67 है, अशुद्धि से पूर्ण रूप से परम अशुद्धि से पूर्ण रूप से मुक्त परम शुद्ध जल को कहा जाता है। ए आसुत जल, बी उबला हुआ जल, सी खनिज जल, डी भारी जल। तो इसका सही उत्तर है ए आसुत जल यानी कि डिस्टिल्ड वाटर को सर्वाधिक शुद्ध जल माना जाता है। प्रश्न संख्या 68 है, निम्न में कौन सा सूत्र ओजोन का गुण दर्शाता है? A O two, B O three, C H two O two, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है बी ओ थ्री जो है ओजोन का रासायनिक गुण है, रासायनिक सूत्र है। प्रश्न संख्या 69 है, कपास के रेशे प्राप्त होते हैं। ए आंतरिक फल भित्ति से, बी बाह्य दल पुंज से, सी बीज के चोल से, डी फल भित्ति से। इसका सही उत्तर है सी बीज के चोल से जो है वो कपास यानी कॉटन का रेशा यानी फाइबर प्राप्त किया जाता है। प्रश्न संख्या 70 है, निम्न में से किस पौधे के रंध्र दिन में बंद और रात में खुलते हैं? A water lily, B cactus, C cycas, D orchid. तो इसका सही उत्तर है बी कैक्टस पौधे का रंध्र जो है वो दिन में बंद हो जाता है और रात में खुल जाता है। 71 नंबर प्रश्न है, हमारे शरीर में नमक की मात्रा कितनी होती है? ए एक प्रतिशत, बी दो प्रतिशत, सी चार प्रतिशत, डी छः प्रतिशत। तो इसका सही उत्तर है सी हमारे शरीर में नमक की मात्रा जो है वो चार प्रतिशत तक होती है। प्रश्न संख्या 72 है, कौन सा ऊतक शरीर के विभिन्न भागों में फैला हुआ होता है तथा शरीर के विभिन्न भागों को बनाता है? ए संयोजी ऊतक, बी तंत्रिका ऊतक, सी एपिथेलियम ऊतक, डी पेशी ऊतक। तो इसका सही उत्तर है ए संयोजी ऊतक यानी कनेक्टिव टिश्यू जो है वो विभिन्न शरीर के विभिन्न भागों में फैला हुआ होता है तथा शरीर के विभिन्न भागों को बनाता है संयोजी यानी कनेक्टिव टिश्यू। प्रश्न संख्या 73 है, अंडा निम्न में से किसका उत्तम स्रोत है? ए वसा का, बी प्रोटीन का, सी तंतु का, डी कार्बोहाइड्रेट का। तो इसका सही उत्तर है बी अंडा जो है प्रोटीन का उत्तम स्रोत है। अंडा के अलावे मांस, दूध, सोयाबीन ये सब प्रोटीन का उत्तम स्रोत है। 74 नंबर है, निम्न में कौन सा पदार्थ जल में घुलनशील नहीं है? ए अल्कोहल, बी दूध, सी शहद, डी तेल। इसका सही उत्तर है डी तेल जो है वो जल में अघुलनशील है, बाकी अल्कोहल, दूध और शहद ये सभी जल में घुलनशील है।
सेवेंटी फाइव नंबर प्रश्न है, राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या है? ए कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण, बी वसा का संश्लेषण, सी प्रोटीन का संश्लेषण, डी प्रकाश संश्लेषण। तो इसका सही उत्तर है सी, राइबोसोम का जो मुख्य कार्य है वो प्रोटीन का संश्लेषण करना है। प्रश्न संख्या 76 है, प्रथम जैन संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? A Pataliputra, B Rajgir, C Sarnath, D Nalanda. तो इसका सही उत्तर है ए पाटलिपुत्र में प्रथम जैन संगीति का आयोजन चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में किया गया था और इस संगीति के अध्यक्ष स्थूलभद्र थे। इसी संगीति में जैन धर्म दो संप्रदायों, श्वेतांबर संप्रदाय और दिगंबर संप्रदाय में विभाजित हो गया। 77 नंबर प्रश्न है, बिहार आने वाला प्रथम अंग्रेज यात्री कौन था? A Sir Thomas Roe, B Ralph Finch, C Clive, D Hector Munro. तो इसका सही उत्तर है बी रॉल्फ फिंच प्रथम अंग्रेजी यात्री हुए जिन्होंने कि बिहार की यात्रा की। प्रश्न संख्या 78 है, बिहार आने वाले प्रथम सिख गुरु कौन थे? A Guru Gobind Singh, B Guru Angad, C Guru Nanak, D Guru Arjun Dev. तो इसका सही उत्तर है सी गुरु नानक, जो सिखों के पहले गुरु थे, इन्होंने ही बिहार की पहली यात्रा की थी, प्रथम सिख गुरु थे बिहार आने वाले। 79 नंबर प्रश्न है, बिहार में केंद्रीय सचिवालय का गठन किस वर्ष किया गया? ए अठारह सौ नाइन्टी थ्री, बी उन्नीस सौ दो, सी उन्नीस सौ सात, डी उन्नीस सौ बारह। तो इसका सही उत्तर है डी उन्नीस सौ बारह ईस्वी में जब बिहार अलग राज्य बना तो बिहार में सचिवालय का गठन यानी सेक्रेटेरिएट का गठन किया गया। केंद्रीय नहीं होना चाहिए, यहाँ राज्य सचिवालय होना चाहिए, बिहार राज्य सचिवालय। और इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, बिहार के प्रथम मुस्लिम मुख्यमंत्री कौन थे? A doctor doctor Zakir Hussain, B Abdul Ghafoor, C Maulana Abul Kalam Azad, D उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बी अब्दुल गफूर बिहार के पहले मुस्लिम मुख्यमंत्री हुए। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।